हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है reet designs में। तो आज मैं आपको Dori के साथ एकदम नया Neck design दिखाऊंगी। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना नेक कट करेंगे। तो नेक कट करने के लिए मैंने ये बुकरम ली है, जिसको मैंने ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है। और अब हम सबसे पहले नेक की चौड़ाई लेंगे। तो चौड़ाई मैं यहाँ पे साढ़े चार इंच ले रही हूँ, यानी कि टोटल नौ इंच आ जाएगी चौड़ाई नेक की। इसको हमने ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो ऐसे चौड़ाई को मैंने सीधा सीधा मार्क कर लिया है। और अब हम नेक की गहराई ले लेते हैं। तो वो मैं यहाँ पे छः इंच ले रही हूँ। सीधे में हमने लेनी है ऊपर से छः इंच। इस तरीके से हम छः इंच को भी सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। और अब हमने इसके बीच में ही अपना नेक ड्रॉ करना है। तो मैं इसमें राउंड नेक ड्रॉ करूंगी। आप पहले हल्की मार्किंग करके देख लीजिए। जो भी मार्किंग आपकी बिल्कुल परफेक्ट आए आप उसको डार्क कर लीजिए। तो मेरी ये बाहर वाली मार्किंग आ गई है। और अब मैं बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम भी ड्रॉ कर रही हूँ, पौना पौना इंच। इस तरीके से हमने बाहर वाली मार्किंग भी कर लेनी है। और अब हम अपनी मार्किंग के साथ साथ इसको कट कर देंगे, पहले बाहर से और उसके बाद अंदर से। तो नेक हमारा ऐसे आ जाएगा। और अब हम इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर अटैच कर लेते हैं। तो ऐसे नेक को मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और इसको साइड से फोल्ड करते हुए यहाँ पे सिलाई भी लगा दी है। और अब हम इसको अपनी कुर्ती पे रख के पलटते हैं। तो ये मेरी कुर्ती है ग्लेस कॉटन की, और इसकी सीधी साइड लेंगे और नेक को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे। सबसे पहले सेंटर में एक रफ स्टिच, उसके बाद बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे सिलाई। तो ऐसे बिल्कुल बुकरम के किनारे पे सिलाई लग चुकी है। और अब हमने बीच वाले फैब्रिक को ट्रिम करना है। तो एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए हम सारे फैब्रिक को बीच में से कट कर देंगे। और अब हम यहाँ पे छोटे छोटे कट्स लगा लेते हैं। तो अब हम नेक को पलट लेते हैं और नेक को पलटते हुए ही हम यहाँ पे साथ साथ रफ स्टिच भी कर देंगे तुरपाई के लिए। तो नेक पे रफ स्टिच भी लग चुकी है। और अब हमने इसके बीच में Dori वाला पैटर्न स्टिच करना है। तो चलिए उसको रेडी कर लेते हैं। तो जो Dori वाला पैटर्न है वो हमने न्यूज़पेपर के ऊपर रेडी करना है। तो जो हमने नेक कट किया था ना बुकरम पे ड्रॉ करके, तो वही वाली सेम मार्किंग मैंने इस पे भी की है। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, वो नौ इंच ब्रॉड था, ये भी नौ इंच ब्रॉड है, और छः इंच डीप था, और ये भी छः इंच डीप रखा है मैंने। और इसके साइड में मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन थोड़ा ज़्यादा लिया है, डेढ़ इंच का।
तो हमने ये वाली मार्किंग तक ही अपनी डोरी को स्टिच करना है। तो पहले हम सेंटर वाली डोरी स्टिच करेंगे। तो इस तरीके से आप न्यूज़पेपर को घुमा लीजिए और डोरी को इसके ऊपर बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से रखिए और यहाँ पे डोरी के ऊपर ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो ये देखिए, एक डोरी हमने बिल्कुल इसके सेंटर में स्टिच कर दी है और अब हमने जो अगली डोरी है वो यहाँ नीचे से लगभग आधे पौने इंच का गैप लेना है हमें इन दोनों के बीच में और ऊपर बिल्कुल इसके बराबर में ही स्टिच कर देनी है। तो ये देखिए, ये दो डोरियाँ हमारी ऐसे स्टिच हो गई हैं और अब हमने ऐसे ही आधे आधे इंच के गैप पे सारी डोरियाँ ऐसे ही स्टिच कर लेनी हैं। तो ये देखिए, सारी डोरियाँ हमने ऐसे नेक की मार्किंग तक स्टिच कर ली हैं और अब हम बाहर से एक्स्ट्रा न्यूज़पेपर को कट कर देंगे बिल्कुल अपनी मार्किंग के साथ साथ। तो ऐसे हमारा ये न्यूज़पेपर वाला पैटर्न रेडी हो गया है और मैंने इसको बाहर से कट भी कर दिया है। और अब हम अपनी कुर्ती वाले नेक को इस तरीके से इसके ऊपर सेट करके रखेंगे और यहाँ पे मार्क कर लेंगे बिल्कुल नेक के किनारे किनारे पे। तो ये वाली मार्किंग हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हमें पता रहे हमने सिलाई यहाँ यहाँ पे ही लगानी है। और अब हम नेक के बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए, ये पैटर्न हमारा ऐसे कुर्ती के साथ स्टिच हो गया है किनारी की सिलाई के साथ। और अब हमने इस पे नेक कट करना है। तो नेक कट करने के लिए हम कुर्ती को इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। तो अब हम इस पे नेक की मार्किंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले नेक की चौड़ाई लूँगी, वो मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच ले रही हूँ, यानी कि सवा तीन इंच पे मैं यहाँ पे मार्क करूँगी इस तरीके से। तो हमारा ये नेक की चौड़ाई जो है वो साढ़े छः इंच आ जाएगी। और अब हमने नेक की गहराई लेनी है। तो गहराई मैं यहाँ पे साढ़े चार पौने पाँच इंच लूँगी। यहाँ पे भी हमें राउंड नेक ही ड्रॉ करना है इस तरीके से। तो ये हमारे नेक की मार्किंग हो चुकी है और अब हम अपनी मार्किंग के साथ साथ इसको कट कर देंगे ऐसे। तो ये न्यूज़पेपर वाला पैटर्न आप फेंके नहीं, ये जो लूप है आपके काम आ सकते हैं, आप स्लीव डिज़ाइन इससे रेडी कर सकते हो। तो अब हम इसे खोल लेते हैं। तो कट करने के बाद ये ऐसे आ जाएगा हमारा नेक। तो नेक को पलटने के लिए मैंने ये रेप पट्टी कट कर ली है और ये लगभग सवा इंच चौड़ी पट्टी है। और अब हम इसको अपने नेक पे स्टिच करेंगे। तो पट्टी को ऐसे सीधा करके ही रखेंगे नेक के नीचे और यहाँ पे लगभग दो दो पैर का मार्जिन लेते हुए हम सिलाई लगा देंगे। बिल्कुल नेक के बराबर बराबर आप पट्टी को घुमाते जाएं।
तो ये पट्टी हमने ऐसे नीचे रख के स्टिच कर ली है और अब हम ऊपर से ये एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर देंगे। और अब हम इसमें छोटे छोटे कट्स लगा लेते हैं। तो कट भी लग चुके हैं इसमें। और अब हमने और ये पट्टी को इस तरीके से घुमा लेना है ऊपर की तरफ। पहले इसमें एक फोल्ड ऐसे करेंगे, उसके बाद दूसरा फोल्ड इस तरीके से करेंगे। और जो सिलाई हमने पहले स्टिच की है ना और ये पट्टी की, उसको दबाते हुए हम यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए नेक हमारा ऐसे रेडी हो गया है। और अब हमने इसके नीचे से न्यूज़पेपर को निकालना है। तो न्यूज़पेपर को निकालने से पहले हम इसके ऊपर जो रफ स्टिच लगी है ना डोरी के ऊपर, उनको निकालेंगे। ये बहुत ही आसानी से निकल जाएंगी। ये सारी रफ स्टिच हम इस तरीके से निकाल देंगे। तो ये वाली रफ स्टिच भी हम खोल देंगे। तो ऐसे सारी रफ स्टिच मैंने खोल दी हैं और अब हम न्यूज़पेपर को नीचे से निकाल देते हैं। ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो ये देखिए इसके नीचे से मैंने न्यूज़पेपर को भी निकाल दिया है और ये कितना ब्यूटीफुल हमारा Neck Design ऐसे तैयार हुआ है। तो अभी मैं आपको अपनी पूरी कुर्ती रेडी करके भी दिखाती हूँ। तो रेडी होने के बाद ये होगी इसकी फाइनल लुक। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.